Hey guys, welcome back to Academy of Knowledge. My name is Manju and आज जिस टॉपिक के बारे में मैं बात करूंगी वो है Success. Success वर्ड सुनकर हमारे दिमाग में क्या आता है, आ, इसे और क्लियर करने के लिए मैं बोलूँगी कि एक ग्राफ है Success जिसे मेजर किया जाता है, तो वो किस बेसिस पर मेजर किया जाता है, जिसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगी। जैसा इस society में हमें फीड किया गया है, बचपन से बताया गया है कि Success को सिर्फ एक ही चीज़ पर मेजर किया जाता है, वो है मनी। अब आप सोचोगे वो कैसे, या कुछ लोग शायद समझ भी गए हों कि मैं क्या कहने वाली हूँ। सो बेसिकली एक successful इंसान की डेफिनेशन क्या है, मैं आपसे पूछूंगी कि आप मुझे बताओ एक successful इंसान कौन है। तो you will probably से कि एक successful इंसान वही है जिसने अपने फील्ड में अपने आप को इस्टेब्लिश कर लिया है एंड बहुत सारा पैसा है, तो आप उस इंसान को successful लेबल कर दोगे, राइट? या जिन लोगों के पास फेम होता है, स्पेशली इन टुडेज़ वर्ल्ड, हम बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं या फिर बिजनेसमैन्स हैं, लाइक डिफरेंट डिफरेंट जिन्हें फेम मिल चुका है, बहुत स्पॉटलाइट में रहते हैं, तो हम उन्हें भी successful लेबल कर देते हैं जस्ट because उनके ऊपर न्यूज़ बनती रहती है time to time, social media पे वो हर जगह छाए रहते हैं, तो हमें लगता है कि ये लोग successful हैं। बट वहीं मैं एक और क्वेश्चन आपसे पूछूंगी कि एक दूसरा इंसान है जो शायद छोटे से टाउन में रह रहा है, जिसके पास एक ब्यूटीफुल फैमिली है, लव्ड वंस हैं, वो इंसान भले ही छोटी सी जॉब करता है लेकिन उस जॉब के साथ सेटिस्फाइड है, मतलब वो उस जॉब को करके खुश रहता है, उसे मज़ा आता है वो जॉब करने में, and he is earning sufficient money to provide support to his family and अच्छे से उनकी केयर कर रहा है, प्यार भरी मोमेंट्स अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करता है, रात को चैन की नींद सोता है। एंड इस इंसान के बारे में कोई नहीं जानता, ये ना ही किसी सोशल मीडिया पे हैं, ना ही मीडिया वाले इन्हें जानते हैं, कोई नहीं जानता। तो अब मैं आपसे पूछूंगी कि क्या ये इंसान successful है या नहीं। मेरा क्वेश्चन ये है। जो मुझे सोचने वाली बात लगती है Success के टॉपिक पे, वो वर्ल्ड इतना सुपरफिशियल हो चुका है कि हम हर चीज़ को पैसे में तोलने लग गए हैं और success is one of them. So मुझे ये चीज़ काफ़ी बॉदरिंग लगती है, एज इन Success को सिर्फ और सिर्फ पैसे पे तोला जा रहा है। Success नहीं, काफ़ी चीज़ों को पैसे में तोला जाता है, बट हम अगर हमारे पास ओके uh, okay, मैं डिफरेंट वे में आपको समझाऊंगी। सपोज़ करो कि जैसे मैं आपको इलॉन मस्क का एग्जांपल देना चाहूँगी या फिर स्टीव जॉब्स या बिल गेट्स, किसी का भी एग्जांपल ले सकते हो, ऑलमोस्ट सेम ही है कि अपने इनिशियल डेज़ में इन लोगों ने काफ़ी फ़ाइट किया था, स्ट्रगल किया था। एक और चीज़, स्ट्रगल जो वर्ड है ना, इसको हमेशा नेगेटिव वे में देखा जाता है कि struggle word negative, maybe it's a negative word, but इसके अंदर बहुत सारी पावर छुपी है इस वर्ड के अंदर एंड हर एक ग्रेट इंसान ने या जिसने भी अपने आप को आज इस्टेब्लिश किया उन सभी ने स्ट्रगल किया था। तो पहले तो ये समझना होगा कि ये वर्ड बुरा नहीं है। Struggle is not bad. In fact वो जो स्ट्रगल होता है वही इंसान को जहाँ जिस मुकाम पे वो पहुँचता है उस तक पहुँचने के लायक बनाता है। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं हीरा भी कोयले से बनता है, कोयला बहुत सालों तक क्रश होता रहता है ज़मीन के नीचे एंड then पता नहीं कितने सालों बाद तब जाके वो हीरा बनता है। वैसे ही जब इंसान स्ट्रगल कर रहा होता है मतलब वो भी क्रश हो रहा है सरकमटांसेस के थ्रू, एडवर्सिटी फेस कर रहा है, चैलेंजेस, एंड then जब उसका ट्रू पोटेंशियल इतना क्रश होने के बाद निकलता है, वो वो इंसान होता है अपने असली मुकाम तक पहुंचने के लायक। And that is why struggle is very important in life. तो जैसा कि मैं बोल रही थी कि हर एक बड़े इंसान ने, ग्रेट इंसान ने स्ट्रगल किया अपनी life में, which was a good thing, क्योंकि अगर वो नहीं करते तो आज हम जिस वजह से उन्हें जानते हैं नहीं जान पाते। सो, मैं इलॉन मस्क की बात करूँ तो उन्होंने इनिशियल डेज़ में काफ़ी स्ट्रगल देखा था एंड वो काउच पे सोते थे, उनके पास अफोर्ड करने के लिए बहुत सारी चीज़ें, पैसे नहीं थे, but still he was doing something he loved the most, जो था उनका एक ड्रीम गोल जिसके टुवर्ड्स वो वर्क कर रहे थे और वो जानते थे कि बस उन्हें वही चाहिए and he was enjoying the process. अगर कोई इंसान उसका फ्यूचर के लिए एक गोल है, आज उसके लिए वो काम कर रहा है एंड भले ही स्ट्रगल कर रहा है, उसे पेन हो रहा है, बट उसे मज़ा आ रहा है क्योंकि जो वो चीज़ करना चाहता है और फ्यूचर के लिए उसका विजन देख रहा है, वो उसे एक ड्राइव देती है, पुश देती है आगे बढ़ने के लिए। तो he is enjoying the process. उसे अभी दुनिया नहीं जानती है, उसके पास अभी मिलियंस ऑफ डॉलर्स नहीं है, तो अब क्या वो इंसान, आप उसे अनसक्सेसफुल बोलोगे? वो इंसान successful नहीं है, क्योंकि मेरी नज़रों में वो इंसान successful है। इन दी एंड success जो है वो आपसे जुड़ी हुई है, बट अनफॉर्चुनेटली आज success वर्ड को ग्लोरीफाई जिस तरीके से किया जाता है, स्पॉटलाइट जैसे डाली जाती है, उसे ऐसा बना दिया गया है कि जब तक आपको पूरी दुनिया नहीं जानेगी, जब तक आपको रिकग्निशन नहीं मिलेगा, जब तक आपके पास मिलियंस ऑफ डॉलर्स नहीं होंगे, तब तक आप successful नहीं हो। और ये society आपको क्या लेबल कर देगी? अनसक्सेसफुल या you are a failure. And यही चीज़ है जो आपको सोचने की ज़रूरत है कि ये गलत है। लाइक like, जैसे मैंने आपको वो स्मॉल टाउन वाले आदमी का एग्जाम्पल दिया था, वो इंसान अपने वे में successful है क्योंकि अगेन ये आपसे जुड़ा हुआ है। अगर आप अंदर से उस प्रोसेस को फील कर रहे हो, आप सेटिस्फाइड फील कर रहे हो जो भी कर रहे हो उसके साथ, then you are successful.
फिर ये society समझे या ना समझे, इसे और क्लियर करने के लिए चलो मैं आपका ही एग्जांपल दे देती हूँ। सपोज़ करो आप अपनी life में अभी जिस भी फेज़ में हो, I don't know, mostly मुझे जहाँ तक लगता है मेरे व्यूअर्स स्टूडेंट्स ही हैं शायद, जो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में हैं, कुछ आर्टिस्ट भी हैं जो uh, जिनसे मैं बात करती हूँ, I know them, and कुछ स्टूडेंट्स लाइक ग्रेजुएशन में हैं या डिफरेंट एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं। तो अगर आप उस प्रोसेस में हो बट बार बार जैसे कि मीडिया, सोशल मीडिया ने हमें कंपटीशन कितना हाई कर दिया है, तो हम जब भी सोशल मीडिया खोलते हैं we start comparing ourselves to other people जिन्हें हम जानते तक नहीं हैं, विच इज़ रॉन्ग। तो हम उनको देखते हैं, उनके पिक्चर्स देखते हैं, एग्जॉटिक वेकेशंस देखते हैं, दुनिया भर की चीज़ें, और ख़ुद को कंपेयर करने लगते हैं कि what am I doing with my life. नहीं, पहले तो आपको कंपैरिजन बंद करना होगा। सेकंड, आप अभी जो कर रहे हो वो एक प्रोसेस है जिससे आपको गुजरना है। किस चीज़ के लिए? जहाँ आपको कल को पहुँचना है वहाँ तक पहुँचने के लिए। क्योंकि जब आप इस प्रोसेस से गुजरोगे ना तो आप डिफरेंट डिफरेंट चैलेंजेस फेस करते जाओगे, आप समय के साथ साथ इवॉल्व होते जाओगे, और जो आपका अल्टीमेट गोल है या जिस मुकाम पे आपको पहुँचना है उस दिन उस चीज़ के लिए आप रेडी हो पाओगे। इसलिए इस रास्ते से आपको गुजरना होगा वहाँ तक पहुँचने के लिए, क्योंकि तभी आप वो वाला वर्जन बन पाओगे जो उस अल्टीमेट जो गोल है उसे डिज़र्व करता है। You get my point, right? So अगर आप अभी जो कर रहे हो वो देखो, I know काफ़ी लोगों को नहीं मज़ा आता है, काफ़ी लोग ज़बरदस्ती भी कर रहे होते हैं या फिर पेन बहुत हो रहा होता है, अनकंफर्टेबल फील हो रहा होता है, which is also a part of the process. कोई भी चीज़, एक कोट है या डायलॉग है शायद, no good thing comes easy. So अगर आप कुछ भी अच्छी चीज़ ज़िंदगी में अचीव करना चाहते हो उसके लिए अनकंफर्टेबल होना पड़ेगा, पेन को झेलना पड़ेगा, क्योंकि अगर चीज़ें इतनी आसान होती तो सभी लोग वहाँ तक नहीं पहुँच जाते। क्यों? बस कुछ सर्टेन जो लोग होते हैं बस वही लोग वहाँ पे पहुँचे हैं। इसके पीछे रीज़न है, क्योंकि आपको क्रश होना पड़ता है उस कोयले की तरह जिसके लिए सभी लोग रेडी नहीं होते हैं। तो मैं यही बोल रही थी कि अगर I am sure आप में से कुछ लोग तो ज़रूर ही होंगे जो इस प्रोसेस को एंजॉय कर रहे होंगे। सपोज़ आप आर्टिस्ट हो या फिर आप किसी आ, आपके दिमाग में है फ्यूचर के लिए कोई पर्टिकुलर गोल, आप वो बनना चाहते हो, तो आप अभी उस चीज़ के लिए फ़ाइट कर रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो। अगेन स्ट्रगल नेगेटिव वे में लिया जाता है जो कि नहीं है। ये स्ट्रगल आपको प्रिपेयर कर रहा है फ्यूचर के लिए और it is a very important part of your life. तो इसे एम्ब्रेस करो, ठीक है? बैड वे में मत देखो, अच्छी चीज़ है। तो आप अभी आ, कर रहे हो ना फाइट बैक, और आप जो भी चीज़ कर रहे हो उसमें आपको मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। सो, फिर चाहे दुनिया जो दूसरे लोग हैं, कई बार आपकी खुद की फैमिली भी होती है, कई बार फ्रेंड्स, society सब क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं कि ओके तुम वो नहीं कर रहे हो जो वो लोग चाहते थे, या फिर कंपेयर करने लगते हैं ओके उनका बेटा इतने कमा रहा है, वो ये कर रहा है, तुम क्या कर रहे हो, तुमको कुछ भी नहीं कर रहे हो। तो मैं यही बोलूँगी, एक कान से सुनो उनकी बात, दूसरे से निकाल दो, क्योंकि जो तुम कर रहे हो इंडिविजुअली, जो तुम्हें करने में मज़ा आता है, तुम्हें सेंस ऑफ फुलफिलमेंट दे रहा है ना, that's all that matters in life. क्योंकि वो तुम्हें आगे डेफिनेटली लेके जाएगा, बिकॉज ये पाथ डिफरेंट है तुम्हारा, दूसरों से अलग है ये पाथ, और ये चीज़ वो दूसरे लोग नहीं समझेंगे जो तुम्हें क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। और तुम एक successful इंसान अभी भी हो, ऐसा नहीं है कि तुम जिस दिन तुम्हारे दिमाग में भी आता होगा I know, क्योंकि नेगेटिविटी इतनी ज़्यादा बार बार हमारे ऊपर प्रोजेक्ट की जाती है तो हम खुद सोचने लगते हैं कि I am not doing anything, I am a failure, I am unsuccessful, this and that. तो मैं यही बोलूँगी कि अगर तुम्हें पता है कि तुम अपनी एक कॉज के लिए फ़ाइट कर रहे हो, तुम्हारा एक ड्रीम है जिसके लिए फ़ाइट कर रहे हो, और तुम एक दिन वहाँ डेफिनेटली पहुँचोगे, और ये मत सोचो बस कि जिस दिन वहाँ पहुँचोगे उसी दिन तुम successful होगे, नहीं, क्योंकि जिस दिन तुम वहाँ पहुँचोगे उस दिन जस्ट बस तुम्हें एक रिकग्निशन मिल जाएगा, ये society वाले जो है इनका मुंह बंद हो जाएगा, ये लोग वाह वाही करने लगेंगे और लोग समझने लगते हैं ओके वो successful हो गए। बट स्टार्टिंग से जो इंसान कर, फाइट कर रहा था, जो कि तुम हो कर रहे हो, ये जर्नी तुम अकेले कर रहे हो ना तय, तो तुम अभी से ही अपने आप को समझ लो कि तुम successful हो। वो बस एक पार्ट है उस जर्नी का कि तुम उस दिन पहुंच जाओगे एंड दूसरे लोगों को उस बारे में पता चल जाएगा। बस ये होता है कि लोग लेबल कर देंगे, सभी लोग तुम्हें अप्रूव कर देंगे कि हाँ भाई इसको आ, इस बंदे ने खुद को इस्टेब्लिश कर लिया, बंदे ने गिव अप नहीं किया, तो ठीक है ये successful है। यही है फ्लॉ जिसकी मैं बात कर रही हूँ कि successful होने का मतलब सिर्फ बाहरी अप्रूवल या वैलिडेशन से नहीं है। Success या कह लो सेंस ऑफ सिक्योरिटी वो अंदर से आती है। अगर तुम सोचोगे कि सिक्योरिटी तुम्हें बाहरी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगी या तुम एक्सटर्नल थिंग्स को एक्वायर करते चले जाओगे, then you will be more secured, then you are wrong my friend. ऐसे नहीं होता है, वो चीज़ें तुमसे कभी भी छीनी जा सकती हैं। तुम मुझे ये बताओ, आज तुम्हारे ऊपर जो टैग्स एंड टाइटल्स लगे हुए हैं, अगर मैं तुमसे वो सारी चीज़ें छीन लूँ और उसके बाद तुमसे पूछूँ कि हु आर यू, अब तुम क्या हो, या do you feel secure now, तब तुम्हारा क्या आंसर होगा? ये खुद से पूछना कभी, क्योंकि मोस्टली हमें जो भी आ, सिक्योरिटी स्पेशली सिंस हम उसकी बात कर रहे हैं या Success वाली जो बात कर रहे हैं, ये चीज़ें बाहरी अप्रूवल एंड वैलिडेशन की वजह से फील होती हैं, क्योंकि दूसरे लोग वाहवाही करते हैं और हम हमेशा उन्हें प्लीज़ करने के लिए जीते रहते हैं। बट सोचो कि अगर आपसे वो बाहरी लोगों को आप प्लीज़ करने के लिए जो चीज़ें कर रहे हो वो चीज़ें करना बंद कर दो या जो चीज़ें एक्वायर की हैं उन्हें आपसे छीन लिया जाए, तब आपका वजूद क्या है? Then who are you? And यही क्वेश्चन आपको ट्रू पाथ पे लीड कर सकता है कि हम सभी यहाँ पे एक इंडिविजुअल है, सबकी एक डिफरेंट आइडेंटिटी है, हम सभी यूनिक हैं, सबका अलग पाथ है जो हमें तय करना है। बट सैडली हम जिस society में, जिस वर्ल्ड में आज रहते हैं, यहाँ पे सभी को एक दूसरे की कॉपी बनने के लिए प्रिपेयर किया जाता है या बोला जाता है कि दूसरे से कंपेयर किया जाता है और बोला जाता है कि तुम भी वैसे ही बनो, देखो वो तुमसे अच्छा कर रहे हैं, दिस एंड दैट. सो वो गलत है। सिंस हम सक्सेसफुल वर्ड की बात कर रहे थे कि सक्सेसफुल कौन है या कौन इंसान माना जाता है, तो आप थोड़ा सा फिलोसॉफिकल साइड देखते हैं इस टॉपिक की। आ, आपने जितने भी सक्सेसफुल लोगों के नाम सुने होंगे, जो हैं बिल गेट्स, कॉमन यही नेम्स आते हैं दिमाग में, Bill Gates, Elon Musk and Steve Jobs, Jeff Bezos और भी काफ़ी लोग हैं। तो डेफिनेटली उन लोगों ने ऐसा कुछ किया जिसने दुनिया में बहुत ही बड़े लेवल पर बदलाव लेके आया और उन लोगों ने पूरा जो ट्रैजेक्टरी थी वो ही चेंज कर दी, which is a good thing. But at the same time हमें उनके बारे में तब पता चला जब वो लोग सक्सेसफुल हो गए थे, जब उन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिश कर लिया था, क्योंकि मीडिया ने उनके ऊपर उस वक्त ध्यान दिया, लोगों ने तब ध्यान दिया, बिकॉज़ अभी वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाने लग गए तो लोगों ने कहा कि हाँ ये इस पर न्यूज़ बन सकती है, इस बंदे को ग्लोरीफाई किया जा सकता है, ठीक है, which is a good thing, I am not saying it's a bad thing. जो मेरा कहने का मतलब है वो ये कि बैक स्टोरी के बारे में लेकिन कोई नहीं पूछता। अभी आप इंटरव्यूज़ देखोगे, बिल्कुल वो लोग अपनी बैक स्टोरी बताते हैं जो मुश्किल से पाँच दस मिनट में शुरू होकर ख़त्म भी हो जाती है। तो हमें लगता है ओ बहुत आसान था ये वो, लेकिन उस इंसान से पूछो जित जिसने सालों साल खुद को उस प्रेशर में रख के उस प्रेशर को फील किया और फाइट किया, गिव अप नहीं किया, एंड देन वो आज जहाँ पे हम जो एंड रिज़ल्ट देख रहे हैं वहाँ तक पहुँचा। तो उस एंड रिज़ल्ट तक पहुँचने के जो असली चैलेंजेस थे वो उस इंसान ने फेस किए थे और वही जानता है। हम उस लेवल पे उसके चैलेंजेस के साथ रिलेट कर ही नहीं सकते, ना ही समझ सकते हैं कि वो किन किन सिचुएशन से गुजरा होगा, ठीक है। तो चलो ये प्रोफेशनल life वाली बात हो गई। Professionally they have establish themselves और पूरी दुनिया जानती है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स है उनके पास। ओ कुछ लोग बोलते हैं गॉड है भाई, हम उन्हीं की life है, बेस्ट life है, ऐसे ही बनना है ये वो।
यहाँ पे जो हम गलत कर रहे हैं ना, वो ये कर रहे हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ उनकी लाइफ की पॉजिटिव साइड देख रहे हैं। पॉजिटिव भी स्पेशली जो पैसे से रिलेटेड है कि हाँ, या फेम, कि फेम मिल गया है, मनी मिल गई है, हम सिर्फ उसी पे फोकस्ड रहते हैं कि ओके वो बहुत सक्सेसफुल है। क्योंकि सक्सेस को जो मेजरमेंट मैंने बताया वो यही है, आज की दुनिया में सक्सेस को फेम एंड पैसा, बस इन दो चीज़ों के बेसिस पे मेजर किया जाता है, ठीक है। तो सपोज़ करो मैं इलॉन मस्क का एग्जांपल लूँगी। इलॉन मस्क एक बहुत ही सक्सेसफुल आदमी है, नो डाउट, बट क्या आपने कभी उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में जानने की कोशिश की है? या उनकी पर्सनल लाइफ के नो डाउट जितने भी फेमस सेलिब्रिटीज़ या पर्सनालिटीज़ है उनकी पर्सनल लाइफ बहुत कंट्रोवर्शियल होती हैं। स्पेशली ये मीडिया वाले जो हैं ये और ज़्यादा उसे कंट्रोवर्शियल कर देते हैं अपने चैनल पे और ज़्यादा व्यूज़ पाने के लिए या फिर टीआरपी बढ़ाने के लिए, जो कि गलत है of course. But personal life उन लोगों की उतनी अच्छी नहीं है सैडली। एंड I know हर चीज़ के लिए एक प्राइस पे करना पड़ता है। बिल्कुल उनके लिए उनका ड्रीम था, या एक होता है इंसान जिसके लिए ज़िंदगी में हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ प्राइस पे करना ही पड़ता है। अगर आप किसी चीज़ को बैडली चाहते हो तो मे बी वो उनके लिए उनका प्राइस वो था। तो आप किसी का भी उठा के देख लो, Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, इन सभी के डाइवोर्सेस हो गए एंड में, एंड पर्सनल लाइफ उनकी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो गई थी और लोगों ने भी बहुत ज़्यादा उनके न्यूज़ बनाई, स्पेशली मीडिया वालों ने और दूसरे लोगों ने एंजॉय किए कि हाँ ठीक है दिस एंड दैट. तो यहाँ पे है जो मैं कहना चाह रही हूँ इस एग्ज़ाम्पल के थ्रू, वो ये कि सक्सेस का मतलब सिर्फ एक फील्ड में सक्सेसफुल होने से नहीं होता है। I know कुछ लोगों को ये बात बहुत गलत लगने वाली है और शायद चुभ भी सकती है और वो मुझे क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, but it is what it is. हमें बचपन से ही प्रोग्राम इस तरीके से किया जाता है या society ने डीपली रूटेड बिलीव्स डाल दिया है कि success is equal to money and fame, that's it. But नहीं, सक्सेस का मतलब होता है कि आप अपनी लाइफ के हर एक एरिया में, देखो हर एक एरिया में परफेक्ट नहीं हो सकते डेफिनेटली, बट बैलेंस कर सकते हो। जब आप अपनी पर्सनल एंड प्रोफेशनल दोनों लाइफ्स को बैलेंस करके चलते हो, उन दोनों पर इक्वली ध्यान देते हो। I know कई बार एक पर इतना ध्यान नहीं हो पाता है, दूसरे पर आप कम देते हो, बट अगेन अगर आपको रियलाइज़ हो गया कि हाँ उस टाइम एक चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी तो आपने उस पर ज़्यादा ध्यान दिया, तो बाद में जाके आप दूसरी वाली को कॉम्पनसेट कर सकते हो या उसे बैलेंस कर सकते हो। तो it's it's a balance between your personal and professional life. But आज हम जिस society में रह रहे हैं यहाँ पे मोस्टली सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल वाली साइड पे ज़्यादा फोकस किया जाता है।
जिस जिस चीज़ के बारे में मैं कहना चाह रही हूँ, मैं यही कहना चाह रही हूँ कि प्रोफेशनल life is good, हमें करियर बनाना है, आ, अपने आप को वेल इस्टेब्लिश करना है, which is a good thing, but at the same time आपको ये भी समझना होगा कि सिर्फ और सिर्फ करियर वाला पार्ट ही life नहीं है। Life is full of different different areas जिसमें आपको फ्लरिश करना पड़ेगा। सिर्फ एक एरिया में अगर आप फ्लरिश करते चले गए तो बाकी की चीज़ें वैसी की वैसी रह जाएंगी, and then you will realise कि वो वैसे नहीं था जैसे आपने सोचा था। इसलिए आपको हर एक एरिया को बैलेंस करके चलना पड़ेगा, सारी चीज़ों करके सोच के चलना पड़ेगा, आपकी life में जो लोग हैं उनके बारे में सोचना पड़ेगा। देखो, पैसा आता जाता रहता है, लेकिन रिश्ते या आपकी life में आज जो लोग हैं या अच्छे लोग, जेन्युइन लोग जो होते हैं, वो बार बार नहीं मिलते ज़िंदगी में। पैसा तुम कमा लोगे लेकिन लोगों को नहीं इतनी आसानी से कमा पाओगे, क्योंकि एक बार चलेगा तो रिग्रेट के अलावा और कुछ नहीं बचता है इस life में। जैसा कि मैंने कहा कि success को इस तरह से दिखाया जाता है सोशल मीडिया पे एंड हर जगह की आ, अगर आप लग्जीरियस life नहीं जी रहे हो, आप लग्जरी वेकेशंस पे नहीं जा रहे हो, एक्सपेंसिव थिंग्स ओन नहीं कर रहे हो, then you are a failure, और जो ये सारी चीज़ें कर रहे हैं वो लोग successful हैं। ये सब कुछ मीडिया प्रेजेंट कर रही है आपके सामने, सोशल मीडिया पे आपको दिखाया जा रहा है, बेचा जा रहा है, जो कि एक इल्यूजन है। आपको समझना होगा, क्योंकि यहाँ पे आप किसी और की life देख रहे हो और उससे खुद को आइडेंटिफाई कर रहे हो। आप सोच रहे हो आपके पास भी सेम वही सब चीज़ें होंगी तो आप भी खुश हो जाओगे और आपकी life भी फुलफिल्ड हो जाएगी। नहीं, यही तो सबसे बड़ा इल्यूजन है जो आपको समझना होगा। यहाँ पे हम सभी एज एन इंडिविजुअल एग्जिस्ट करते हैं, हम सभी की अपनी पर्सनल आइडेंटिटी है जो हम अपने life के एक्सपीरियंसेस के थ्रू बनाते चले हुए जाते हैं। तो आपको खुद से पूछना होगा कि आपको ऐसी कौन सी चीज़ है जो सेंस ऑफ फुलफिलमेंट फ़ील कराती है, और अगर आप वो चीज़ कर रहे हो फिर नो मैटर what, अभी आपके पास फेम और मनी नहीं है, but still you are successful, क्योंकि तुम उस सेंस ऑफ फुलफिलमेंट को फ़ील कर रहे हो, तुम उस प्रोसेस को एंजॉय कर रहे हो। दूसरों ने जो लेबल लगा रखे हैं कि फेम एंड मनी रिकग्निशन पूरी दुनिया वाई वाई नहीं कर रही है तो तुम successful नहीं हो, नहीं, तुम हो। उस चीज़ से हट जाओ, उसके उसे हट, दूसरों के वैलिडेशन को अगर साइड कर दोगे ना और सिर्फ अपने बारे में सोचोगे कि हाँ मेरे लिए क्या मैटर करता है, मेरी क्या प्रायोरिटीज़ है और मैं उस चीज़ में फ्लरिश कर रहा हूँ या आगे बढ़ रहा हूँ या नहीं, अगर आप one step at a time भी ले रहे हो then you are successful and you are doing great in your life. इसीलिए अपने आप को अंडर एस्टिमेट करने की ज़रूरत नहीं है किसी बड़े आदमी को देख के या बड़े लोगों को देख के, जस्ट because आज उनके पास आपसे ज़्यादा मनी है आपको समझना होगा मनी को अगर साइड कर दोगे तो एज अ ह्यूमन बीइंग आप कैसे हो। अगर आप अपना बेस्ट कर रहे हो life में खुद के लिए, लाइक अपने पैशन को फॉलो कर रहे हो, जो भी कर रहे हो उसे इंजॉय कर रहे हो, आपकी फैमिली मेम्बर्स, लव्ड वंस के साथ आप अच्छे हो, आपके रिश्ते अच्छे हैं and you are doing the best you can, then you are equally successful. आप फेलियर नहीं हो, या ये society जिस वे में success को डिफाइन करती है वो आपके ऊपर अप्लाई नहीं होगा। तो it's not a bad thing अगर अप्लाई नहीं हो रहा है। एक और चीज़ जो हमें बताई जाती है वो ये कि तुम ढेर सारे पैसे कमा लोगे ना जब तुम्हारे पास बहुत बढ़िया सी आ, कुछ भी हो सकता है, जॉब होगी या बहुत बढ़िया तुम लेवल पे पहुंच जाओगे एंड पूरी दुनिया तुम्हारी वाह वाही करेगी, सभी लोग तुम्हारे सामने बाउ डाउन करेंगे एंड तुम्हारे पास ढेर सारा पैसा होगा तो सब कुछ मिल जाता है। इसलिए सिर्फ पैसे पे फोकस करो, जिस दिन तुम्हारे पास पैसा होगा तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। ये हमें बोला जाता है। आ, आराम से शादी हो जाएगी तुम्हारी, तुम्हें बहुत सुंदर लड़की मिल जाएगी, बहुत सुंदर लड़का मिल जाएगा शादी के लिए, अच्छी फैमिली मिल जाएगी, दिस एंड that, ये सारी चीज़ें हमें फीड की जाती हैं। कहते हैं कि इसीलिए पैसे पे फोकस करो, बस जिस दिन तुमने वो बना लिया उस दिन सब कुछ तुम्हारे पास बहुत आसानी से आएगा। ये बहुत बार सुना है मैंने लोगों से। पर तुमने कभी देखा है कि जब वो चीज़ आ जाती है ना, पैसा लोगों के पास आ जाता है, ठीक है, क्योंकि वो पूरी ज़िंदगी भर या जब तक उन्होंने स्ट्रगल किया होता है या फाइट किया होता है, सिर्फ मनी के लिए किया होता है, वो सोचता है कि मनी आ जाएगी तो सब कुछ आ जाएगा। वही लोग हैं जिनकी पर्सनल life हेल है, क्योंकि उन्होंने कभी पर्सनल life पे या खुद के कैरेक्टर को बिल्ड करने पे फोकस नहीं किया। उनके अंदर बेसिक ह्यूमन इमोशंस की रिस्पेक्ट करने की आ, कह लो कि उन्हें पता नहीं है कि ह्यूमंस की रिस्पेक्ट कैसे की जाती है, एक सामने वाले इंसान को समझा कैसे जाता है, उन्हें अंडरस्टैंडिंग नाम का वर्ड नहीं पता है। इसीलिए उनकी पर्सनल life मिजरेबल है। वो सभी लोग जूझ रहे हैं। आज डाइवोर्सेस इतने फ्रीक्वेंट हो चुके हैं कि इस इनफैक्ट जो सबसे ज़्यादा successful लोग हैं, सबसे ज़्यादा डाइवोर्सेस उन्हीं लोगों के हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि उन्होंने कभी इमोशनल जो साइड होती है life की या फिर रिलेशनशिप्स में इन्वेस्टमेंट की जाती है, अपना पार्ट प्ले किया जाता है, वहाँ दूसरे इंसान के हिसाब से भी चीज़ों को देखा जाता है, समझा जाता है, उस पर कभी एफर्ट्स नहीं लगाए। They were always running after money या फिर देयर करियर, एंड then उन्हें लगा था कि वो चीज़ सेट हो जाएगी तो बाकी सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया, society हमें बताती है कि हाँ भाई पैसा ले लो, बाकी सब कुछ तुम्हारे पास आराम से बेस्ट बेस्ट सारी चीज़ें आ जाएंगी। और वो बेस्ट चीज़ें भले ही आ जाएंगी, लेकिन रिश्तों को जैसे कि मैंने बोला आप पैसों में नहीं खरीद सकते हो, वो पैसों से अलग है वो चीज़।
तो या मेरा इस टॉपिक को एड्रेस करने का यही गोल था कि मैं आपके साथ डिस्कस कर सकूँ कि Success वर्ड को जिस वे में आज की society में या आज की दुनिया में देखा जाता है वो गलत है। और it's not about just this particular word, आप और भी जो वर्ड्स यूज़ करते हो या आपके दिमाग में आते हैं तो सबके एक पर्टिकुलर डेफिनेशन आ जाती है हमारे दिमाग में जो प्रोग्राम की गई है, हमें डीपली रूटेड है अंदर। उससे आपको हट के सोचना होगा कि दुनिया वालों ने हर चीज़ की जो डेफिनेशन बना दी है ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वही अल्टीमेट या यूनिवर्सल ट्रूथ है। नो, क्या पता वो सारी चीज़ें उन लोगों ने अपने हिसाब से बनाई हैं और हम जैसे कि इंडिविजुअली हमारी पर्सनल आइडेंटिटीज़ है और आज हम जिस तरीके से बनते जा रहे हैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे बनते जा रहे हैं। स्पेशली philosophy का मतलब ये होता है कि इन चीज़ों के बारे में डीप में सोचना, क्वेश्चंस करना कि अगर आप कोई किसी चीज़ पे बिलीव कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो, या दुनिया वाले आपको एक पर्टिकुलर डेफिनेशन बता रहे हैं तो क्या वो सही में कोई मतलब रखती है या फिर बस हम लोग माइंडलेसली उस डेफिनेशन को फॉलो करते जा रहे हैं without asking any question. Okay, so आपको ये पूछना होगा। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे मैं फ्यूचर में वीडियोस लाते रहूँगी। बाकी आप मुझे बताना कि आपके इस वीडियो के बारे में क्या व्यूज़ हैं, आपको क्या लगता है कि do you think you are successful in your life or not? Please please do comment in the comment section. I would love to hear from you guys. Rest अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो do like it and share it with your friends. Future में आने वाली वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए channel subscribe and bell icon press करना ना भूलें। And yeah thank you, bye.